देखिए, हम बात करेंगे Numerical Integration की। सबसे पहले इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है, इंटीग्रेशन में हम क्या करते हैं। अब ये नहीं कहना integration a to b sine x d x करते हैं और उसका हम वैल्यू निकाल लेते हैं। इंटीग्रेशन में एक्चुअली हम करते क्या थे, तो आपको याद होगा इंटरमीडिएट में आपने पढ़ा था integration as a limit of sum, integration as a limit of sum, यही किया था ना आपने। आपने कहा कि इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन का उल्टा होता है। डिफरेंशिएशन में क्या करते थे कि पहले आप दो फंक्शन का डिफरेंस निकालते थे, डेल्टा वाई और डेल्टा एक्स का, याद करिए डिफरेंस निकालते थे ना पहले, और डिफरेंस निकालने के बाद में आप दोनों को डिवाइड करते थे, यही करते थे ना। और जब इंटीग्रेशन उल्टा होगा तो जरा उल्टा चलो इधर से, यहां पर आपने डिवाइड किया तो इंटीग्रेशन में क्या करोगे, दोनों का मल्टीप्लाई करोगे, और यहां पर आपने डिफरेंस निकाला तो यहां पर ऐड कर दोगे। ये करते हैं हम, पहले दो फंक्शन का मल्टीप्लाई करते हैं, बाद में एडिशन कर देते हैं। ये इंटीग्रेशन का मतलब होता है कि इंटीग्रेशन होता क्या है, ठीक है, जो कि इंटर लेवल में हमने पढ़ा। फिर आपने integral as a limit of sum पढ़ा है ना, क्या करते थे इसमें जरा मालूम है आपको। जैसे हमने कहा कि कोई फंक्शन है y is the function of x, और ये फंक्शन कुछ ऐसा है, मान लिया ऐसा बना हुआ है फिगर, और मैं आपसे कहूं ये बताओ x is equal to a से लेकर के x is equal to b के बीच का एरिया निकालिए, निकाल सकते हैं? इस फिगर का नाम मालूम है आपको? इस फिगर किस टाइप का बना हुआ है? इस फिगर का नाम नहीं मालूम आपको? इंडिया में इसको कहा जाता है ऊट पटांग टाइप ऑफ फिगर। तो ऊट पटांग टाइप फिगर का जो है एरिया नहीं निकलता है। तो मैं इसमें करता क्या था, हमने कहा देखो ए से बी के बीच में जो डिफरेंस है वो बी माइनस एच है, और इसके हम एन टुकड़े किए दे रहे हैं, इसके बहुत छोटे से टुकड़े किए दे रहे हैं, बहुत छोटा टुकड़ा, एक टुकड़ा, दो टुकड़ा, ठीक है, इसके एन टुकड़े कर दिए, और हर एक टुकड़े की थिकनेस को हमने एच मान लिया। मैं integral as a limit of sum बताने नहीं जा रहा हूं, मैं केवल समझाने जा रहा हूं लफड़ा क्या है, है ना। अब देखो ध्यान से, ये जो थिकनेस है इसको एच कहते हैं ना, ये इसी को आप डीएक्स मानते हैं। अगर मैंने बहुत छोटी सी स्ट्रिप डाली तो क्या मैं कह सकता हूं ये एक रेक्टेंगल बन गया? कह सकता हूं? नहीं कह सकता हूं भाई। वैसे तो ये टेढ़ी मेढ़ी लाइन है, लेकिन अगर ये बहुत स्मॉल थिकनेस की हम बात करें तो क्या मैं कह सकता हूं कि एक छोटा सा रेक्टेंगल है? बोलते रहिएगा, आवाज आपकी आती रहे। तो मैं क्या इस रेक्टेंगल का एरिया अगर ये हाइट y मान लूं तो क्या मैं इस रेक्टेंगल के एरिया को y इंटू डी एक्स नहीं कर सकता हूं?
तो इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, बहुत सारे ऐसे रेक्टेंगल बनाएंगे, छोटे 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 टुकड़े करेंगे और इन सब की एरिया उठा के ऐड कर देंगे, है ना, एक्स की वैल्यू छोटे छोटे टुकड़ों में बांट देंगे और इन सबको सम कर देंगे और एरिया टोटल निकल आएगी, ठीक है, सम करके। तो इसी एरिया के निकालने के तरीके को हम कहते थे integration as a limit of sum. समझ में आ गई बात, ठीक है। अब यहां पर कैसे किया जाएगा Numerical Integration में, किया वही जाएगा जो इंटरमीडिएट में था, ठीक है। हम करेंगे क्या, हमें इंटीग्रेशन करना होगा a to b y d x, या हम ऐसा कह दें a to b f x d x. तो एक्चुअली एक्स की वैल्यू ए से बी तक निकालनी है। इंटीग्रल का मतलब होता है एरिया निकालना, ठीक है। लेकिन अब किस प्रकार के फिगर का, उटपटांग फिगर का। तो हम क्या करेंगे, x की वैल्यू को अभी हमने कहा कि भाई b माइनस ए, इसके n टुकड़े कर दिए, हर टुकड़े की लंबाई चौड़ाई h हमने मान ली। हम क्या करेंगे, x की वैल्यू को छोटे छोटे टुकड़े कर देते हैं, x naught, x one, x two, x three up to x n, टुकड़े कर दिए आपने। कितने टुकड़े किए आपने, ये कुल कितने टुकड़े हैं, एन प्लस वन है ना, अरे एन क्यों टुकड़े हैं, एक्स नॉट भी तो है। अब एक्स नॉट पे फंक्शन की वैल्यू या तो एफ एक्स नॉट लिख दो या why not लिख दो। Why not लिखना थोड़ा आसान होगा इसलिए हम why not लिखेंगे, ठीक है। मैं, मैं वो लिख वही रहा हूँ एफ एक्स, थोड़ा लिखने में एफ भी बनाना पड़ेगा, एक्स भी बनाना पड़ेगा। एक्स वन पर इस फंक्शन का मान वाई वन है, एक्स टू पर वाई टू है, इस पर वाई थ्री है और इस पर वाई एन है। इस प्रकार से हमने वैल्यू सबकी निकाल ली, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब इसका इंटीग्रेशन करने के लिए वैल्यू को रख दीजिए उठा करके, आई बराबर कैसे निकाला जाएगा, integral y d x, a to b y d x. तो क्या करेंगे आप इसमें, आपको क्या दिख रहा है, आपको एक्स पर वैल्यू ये वाई एफ एक्स है ना, वाई क्या है, एफ एक्स है ना, तो इसको हम क्या करेंगे, f x naught plus f x one plus f x two up to f x n, इन सब फंक्शन को उठाएंगे, ठीक है, और इनको उठा के ऐड कर देंगे, जो रिजल्ट आएगा उसे लिख लेंगे। सही मैं कह रहा हूं, लेकिन dx कहाँ गया, इंटू एच करना पड़ेगा ना आपको, इसमें सब में एच से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आपको इसकी वैल्यू मिल जाएगी। ये हमने integral as a limit of sum में पढ़ा है, याद है ना भाई, आप समझिएगा। एफ एक्स नॉट ये वैल्यू हो गई जाकर के, एफ एक्स नॉट ये वैल्यू हो गई जाकर के, एक्स नॉट मतलब एक्स, ये देखिए एक्स नॉट पर फंक्शन की वैल्यू एफ एक्स नॉट ये है ना, और इसकी ये चौड़ाई, इससे मल्टीप्लाई कर दो तो इस वाले स्ट्रिप का एरिया मिल जाएगा। इस प्रकार से हम value integral as a limit of sum में निकालते हैं, ठीक है। यहां पर हम क्या करेंगे, कर यही रहेंगे, करेंगे ऐसे ही, इसके टुकड़े करने की संख्या कम ज्यादा कर देंगे और इसमें कुछ रूल्स लगाएंगे, उनके रूल के नाम लिखे दे रहे हैं और फिर एक एक करके रूल्स को हम प्रूफ करते हैं। सावधान, जैसे अब चूंकि नाम स्पेलिंग में आता है, नंबर एक trapezoidal rule, T R A P E Z O I, trapezoidal rule. दूसरा है आपका Simpson, Simpson's one third rule, Simpson's one third, one upon three rule. अगला आपका आता है सिम्पसन थ्री एट्थ रूल, और चौथा आपका आता है Weddle's formula, W E double D L E, Weddle's rule कहो या वेडल्स फार्मूला कहो, ठीक है। तो ये चार फार्मूले हैं, इसकी मदद से हमको ये पूरी एरिया निकालना है, ये इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। अब इन फार्मूले को प्रूफ कैसे करें, तो इनके लिए इनका एक पेरेंट फार्मूला होता है। पेरेंट जानते हो ना, पेरेंट किसे कहते हैं? सबके बाप, बाप न कहो मां बाप, ठीक है। अब चूंकि आप जानते हैं मैथमेटिक्स के बाप कौन, जो सब जगह अपनी दखल रखते थे, साइंटिस्ट मैथमेटिशियन, वो कौन थे? न्यूटन। तो यहां पर न्यूटन्स कोट्स फार्मूला एक आता है, न्यूटन्स कोट्स फार्मूला, कोट फार्मूला। इस न्यूटन कोट फार्मूले को हम प्रूव करेंगे, बाद में इसी में से थोड़ा सा अमेंडमेंट करके trapezoidal, Simpson, Simpson one third, Simpson three eights, Weddle's rule बनाए गए। तो Numerical Integration का Introduction समझ में आ गया क्या होता है। हम्म, इसका कोई यूज आपके इस वाले क्लास में नहीं है, क्योंकि मतलब इसमें कुछ हमने बताया नहीं है, तो बता रहे हैं Numerical Integration होता क्या है, आपको एरिया निकालना है, ठीक है। अब हम इसके बाद बात करेंगे न्यूटन्स कोट्स फार्मूला।